आप सभी का हमारे चैनल STUDY ROOF EDUCATION में स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम cgpsc प्रारंभिक परीक्षा के लिए विगत वर्षों के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों को देखेंगे। ये सभी प्रश्न इतिहास विषय से संबंधित हैं। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। पहला प्रश्न दिया गया है, निम्नलिखित में से किस एक शासक ने ईस्ट इंडिया कंपनी को दीवानी प्रदान की थी? वह था, ऑप्शन ए है फर्रुख सियर, ऑप्शन बी है शाह आलम प्रथम, ऑप्शन सी है शाह आलम द्वितीय और ऑप्शन डी है शुजाउद्दौला। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन सी शाह आलम द्वितीय। शाह आलम द्वितीय के द्वारा ईस्ट इंडिया कंपनी को दीवानी प्रदान की गई थी। अगला प्रश्न है, थियोसॉफिकल सोसाइटी की स्थापना किसने की थी? ऑप्शन ए है मैडम ब्लावेस्टकी, ऑप्शन बी है राजा राम मोहन राय, ऑप्शन सी है महात्मा गांधी और ऑप्शन डी है स्वामी विवेकानंद। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन ए मैडम ब्लावेस्टकी के द्वारा थियोसॉफिकल सोसाइटी की स्थापना की गई थी। अगला प्रश्न है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष कौन थे? ऑप्शन ए है अबुल कलाम आज़ाद, ऑप्शन बी है शौकत अली, ऑप्शन सी है मोहम्मद अली जिन्ना और ऑप्शन डी है बदरुद्दीन तैयबजी। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन डी बदरुद्दीन तैयबजी। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष बदरुद्दीन तैयबजी थे। अगला प्रश्न है, भारतीय क्रांति की माँ कहलाती है। ऑप्शन ए है एनी बेसेंट, ऑप्शन बी है सरोजनी नायडू, ऑप्शन सी है रमाबाई और ऑप्शन डी सही आंसर होगा ऑप्शन डी। अगला प्रश्न है, किसने खिलाफत आंदोलन को हिंदू और मुसलमानों की एकता को एक ऐसे अवसर के रूप में देखा जो सौ वर्षों के बाद पुनः प्रस्तुत नहीं होगा? ऑप्शन ए है अली बंधु, ऑप्शन बी है अबुल कलाम आज़ाद, ऑप्शन सी है महात्मा गांधी और ऑप्शन डी है खान अब्दुल गफ्फार खान। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन सी महात्मा गांधी। महात्मा गांधी जी ने खिलाफत आंदोलन को हिंदू और मुसलमानों की एक ऐसे अवसर के रूप में देखा जो अगले सौ वर्षों में पुनः प्रस्तुत नहीं होगा। अगला प्रश्न है, वे राष्ट्रीय नेता कौन थे जो 1925 में सेंट्रल लेजिस्लेटिव असेंबली के अध्यक्ष निर्वाचित हुए थे? ऑप्शन ए है मोतीलाल नेहरू, ऑप्शन बी है C R Das, option C है वल्लभ भाई पटेल, ऑप्शन डी है विट्ठल भाई पटेल। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन डी विट्ठल भाई पटेल 1925 में सेंट्रल लेजिस्लेटिव असेंबली के अध्यक्ष निर्वाचित हुए थे। अगला प्रश्न है, 1928 में साइमन कमीशन भारत में किस उद्देश्य से आया था? ऑप्शन ए है प्रशासनिक सुधार पर विचार के लिए, ऑप्शन बी है शिक्षा में सुधार के लिए, ऑप्शन सी है कृषि क्षेत्र में सुधार के लिए और ऑप्शन डी है सैनिक क्षमता में मूल्यांकन हेतु। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन ए प्रशासनिक सुधार पर विचार हेतु 1928 में साइमन कमीशन भारत आया था।
अगला प्रश्न है, जलियांवाला बाग में प्रदर्शन के लिए क्यों लोग जमा हुए थे? ऑप्शन ए है गांधी और लाला लाजपत राय की गिरफ्तारी के प्रति विरोध प्रदर्शन करने के लिए। ऑप्शन बी है किचलू और सत्यपाल को बंदी बनाने के विरोध प्रदर्शन करने के लिए। ऑप्शन सी है वैसाखी की प्रार्थना के लिए और ऑप्शन डी है पंजाब सरकार के अमानवीय क्रियाकलाप के प्रति विरोध प्रकट करने के लिए। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन बी, किचलू और सत्यपाल के बंदी बनाने के विरोध में प्रदर्शन किया जा रहा था। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस कारागार को गांधी जी ने मंदिर का नाम दिया? ऑप्शन ए है नैनी, ऑप्शन बी है यरवदा, ऑप्शन सी है सेक्युलर और ऑप्शन डी है आगा खां पैलेस। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन बी, यरवदा जेल को गांधी जी ने मंदिर का नाम दिया। अगला प्रश्न है, गांधी जी के अनुसार राजनीति का तात्पर्य था। ऑप्शन ए है धर्मविहीन राजनीति, ऑप्शन बी है जन कल्याण के लिए सक्रियता, ऑप्शन सी है सत्यविहीन राजनीति और ऑप्शन डी उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन बी, जन कल्याण के लिए सक्रियता महात्मा गांधी के अनुसार राजनीति का तात्पर्य था। अगला प्रश्न है, तिलक और एनी बेसेंट द्वारा बनाए गए होम रूल लीगों को एक में मिला दिया गया था। ऑप्शन ए है 1916 में, ऑप्शन बी है 1918 में, ऑप्शन सी है 1920 में और ऑप्शन डी है 1923 में। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन बी 1918 में तिलक और एनी बेसेंट के द्वारा बनाए गए होम रूल लीग को मिला दिया गया था। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के किस अधिवेशन में महात्मा गांधी को चंपारण के किसानों की समस्या से अवगत कराया गया था? ऑप्शन ए है बनारस अधिवेशन 1905, ऑप्शन बी है कोलकाता अधिवेशन 1906, ऑप्शन सी है सूरत अधिवेशन 1907 और ऑप्शन डी है लखनऊ अधिवेशन 1916। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन डी लखनऊ अधिवेशन 1916 में गांधी जी को चंपारण के किसानों की समस्या से अवगत कराया गया था। अगला प्रश्न है, किस वर्ष भारत की राजधानी कोलकाता से दिल्ली स्थानांतरित की गई थी? ऑप्शन ए है 1901 में, ऑप्शन बी है 1905 में, ऑप्शन सी है 1911 में और ऑप्शन डी है 1912 में। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन डी 1912 में। भारत की राजधानी कोलकाता से दिल्ली 1912 में स्थानांतरित की गई थी। अगला प्रश्न है, दिल्ली में उनके राजकीय प्रवेश के अवसर पर बम फेंका गया था। ऑप्शन ए है लॉर्ड कर्जन, ऑप्शन बी है लॉर्ड मेयो प्रथम, ऑप्शन सी है लॉर्ड मिंटो प्रथम और ऑप्शन डी है लॉर्ड हार्डिंग प्रथम। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन डी लॉर्ड हार्डिंग प्रथम के प्रवेश के समय उन पर बम फेंका गया था। और इस वीडियो का आखिरी प्रश्न, 1906 में मिंटो से शिमला में मिले मुसलमानों के शिष्टमंडल ने प्रार्थना की? ऑप्शन ए है मुसलमानों के लिए पृथक निर्वाचन वर्ग के लिए, ऑप्शन बी है संयुक्त निर्वाचन वर्ग के लिए, ऑप्शन सी है हिंदुओं को अधिक प्रतिनिधित्व देने के लिए और ऑप्शन डी है मुसलमानों को मनोनयन द्वारा विशेष प्रतिनिधित्व देने के लिए। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन ए, मुसलमानों के लिए पृथक निर्वाचन वर्ग की मांग की गई थी मुसलमानों के शिष्टमंडल के द्वारा, जो कि मिंटो से शिमला में 1906 में मिले थे। तो ये हुआ महत्वपूर्ण प्रश्न। इसके अलावा हमारे चैनल पर आपको इतिहास और संविधान के ऐसे ही वीडियो उपलब्ध हैं जिसे आप जाकर प्लेलिस्ट पर देख सकते हैं।